आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है। आज की इस क्लास में हम चर्चा करने वाले हैं जाति विविधता का पारितंत्र में महत्व। तो एक पारितंत्र में जो जैविक विविधता पाई जाती है, जिसमें अनेक प्रकार के या अनेक प्रकार की जातियों के पेड़ पौधे और जंतु निवास करते हैं, तो उसका पारितंत्र में क्या योगदान है, पारितंत्र पर उसका क्या प्रभाव होता है, तो इसको हम समझने का प्रयास करेंगे। इसमें हम कुछ बिंदु लेंगे और उस बिंदुओं के आधार पर इसको हम समझते हैं। तो देखिए, टॉपिक है जातीय विविधता का पारितंत्र में महत्व। मतलब इसका मत, बात ये हुई कि जो अलग अलग प्रकार की पौधों और जंतुओं की जो जातियां पाई जाती है उसका पारितंत्र में क्या महत्व है। तो जातीय विविधता का पारितंत्र में बहुत अधिक महत्व है, जिसे हम निम्न प्रकार से समझ सकते हैं। तो पहला हमारा जो बिंदु है वो देखिए, अधिक स्थिरता, मतलब मोर स्टेबिलिटी अपन को मिलेगी। तो जिस समुदाय में अधिक जातियां पाई जाती है वह पारितंत्र कम जाति वाले समुदाय से अधिक स्थिर होता है। तो सीधी सी बात है, यदि अधिक जाति विविधता होगी तो वो पारितंत्र अधिक स्थिर रहेगा, ज़्यादा स्टेबल रहेगा और प्रकृति में ज़्यादा तरीके से अनुकूलित रहेगा। तो जितनी ज़्यादा जातियां पाई जाएगी, जितने ज़्यादा पेड़ पौधे होंगे, जितने ज़्यादा जीव जंतु निवास करेंगे, वो पारितंत्र उतना ही ज़्यादा स्थिर और स्थायी होगा। तो इस प्रकार से हम देखते हैं कि जितनी ज़्यादा जाति विविधता होती है, पारितंत्र उतना ज़्यादा स्थिर और स्थायी होता है। दूसरा इसका पॉइंट है कि प्राकृतिक और मानव जन्य बाधाओं के प्रतिरोध की अधिक क्षमता। देखिए, तो जो प्राकृतिक बाधाएं आए, प्राकृतिक बाधा में जैसे किसी बरसात है या बाढ़ है या सुनामी है या अन्य कोई प्रकार की प्राकृतिक बाधा, और मानव निर्मित जो बाधाएं होती है उसको रोकने की अधिक पावर होती है, अधिक क्षमता होती है जातीय विविधताओं में। तो जिस पारितंत्र में अधिक जातीय विविधता पाई जाती है वह प्राकृतिक व मान्य जन मानव जन्य बाधाओं और विदेशी जातियों के आक्रमण को रोकने में अधिक सक्षम होता है। तो जहाँ पर तरह तरह के पेड़ पौधे पाए जाते हैं वहाँ पर क्या होगा, वो पारितंत्र स्थायी होगा। उसे चाहे एक मान लीजिए कि एक कोई रोग है, एक वायरस है जो कि पौधों पर अटैक करता है, तो अगर जात अनेक तरह की अनेक तरह के जातियों के पेड़ पौधे पारितंत्र में होंगे तो वो किसी पौधे पर को संक्रमित करता है तो दूसरा पौधा उसको रोकने का काम करेगा। तो अधिक जाति विविधता होगी तो चाहे प्राकृतिक कोई बाधा आए, चाहे वो मानव निर्मित कोई बाधा आए, उसको रोकने में जातियां अपना महत्वपूर्ण योगदान देती है। तो ये भी एक महत्वपूर्ण इसका गुण है जाति विविधता का। तीसरा है अधिक उत्पादकता। तो देखिए जि, जिस क्षेत्र में जितनी अधिक जातियाँ पाई जाती है उस क्षेत्र की उत्पादकता भी अधिक होती है। तो एक वैज्ञानिक हुए हैं, एक शोधकर्ता हुए हैं डेविड टिलमैन। इन्होंने अपने प्रयोगों द्वारा बताया है कि जिन भूखंडों पर अधिक जातियाँ थी वहाँ साल दर साल कुल जैविक भार में कम विभिन्नता दर्शाई गई। इसका मतलब यह था कि जिस जमीन पर या भूखंड पर अनेक जातियाँ निवास करती है वहाँ पर साल दर साल यानी साल के बाद साल के बाद साल के बाद तो जैव विविधता के अंदर कम विभिन्नता आई, यानी जो कमी और ज़्यादा थी विभिन्नता में वो बहुत कम प्रदर्शित हुई। उन्होंने अपने प्रयोग से ये भी बताया कि विविधता में वृद्धि से उत्पादकता बढ़ती है। तो जैव विविधता में जो वेरिएशन आता है वो बहुत कम देखने को मिलता है यदि किसी स्थल पर विभिन्न प्रकार की जातियाँ निवास करती है। और ये भी है, ये भी प्रयोगों द्वारा स्पष्ट हो चुका है कि जिस क्षेत्र में जाति विविधता अधिक होती है या बढ़ती है तो उसकी उत्पादकता भी बढ़ती है। तो इसीलिए इस बात से भी स्पष्ट हो जाता है कि पारितंत्र के लिए जाति विविधता बहुत ही महत्वपूर्ण होती है। अगला इसका बिंदु है अच्छा पारितंत्र बनाए रखना। तो देखिए, जितनी ज़्यादा जाति विविधता होगी पारितंत्र उतना ही अच्छा होगा। समृद्ध जैव विविधता अच्छे पारितंत्र के लिए बहुत ही आवश्यक है। तो हम ये देख सकते हैं कि जहाँ पर अनेक प्रकार के पौधे होंगे, अनेक प्रकार के जीव जंतु होंगे, तो वो वो क्षेत्र हमें ज़्यादा अच्छा लगेगा, तो वो पारितंत्र ज़्यादा अनुकूलित होगा, ज़्यादा स्थायी होगा, ज़्यादा स्टेबल होगा। तो एक अच्छा पारितंत्र बनाए रखने के लिए तरह तरह की जातियाँ उसमें महत्वपूर्ण भूमिका निभाती है। वो लास्ट ये बिंदु है मानव जीवन को जीवित रखने के लिए। तो ये यहाँ पर देखिए सीधा मानव जीवन पर ये को प्रभावित कर रहा है कि एक समृद्ध जो जैव विविधता होती है, यानी बहुत ज़्यादा जब जैव विविधता होती है तो मानव जीवन को जीवित रखने के लिए आवश्यक है। और जब जातियाँ विलुप्त होती है तो मानव जीवन पर भी इसका बुरा प्रभाव पड़ता है। तो अगर किसी भी तरह का कोई पादप है या कोई जीव जंतु है, चाहे वो हमारे से सीधे रूप से संपर्क में न हो, लेकिन फिर भी अगर वो पारितंत्र से विलुप्त होता है तो उसका असर मानव पर ज़रूर देखने को मिलेगा। तो ये प्रमुख गुण थे जिसमें हमें ये प्रदर्शित होता है कि जातीय विविधता पारितंत्र में बहुत ही महत्वपूर्ण भूमिका निभाती है, जिस, जिसमें अपन अधिक स्थिरता, प्राकृतिक और मानवजन्य बाधाओं का प्रतिरोध की क्षमता, अधिक उत्पादकता, अच्छा पारितंत्र बनाए रखना और मानव जीवन को जीवित रखने के लिए ये जाति विविधता बहुत ही जरूरी है। अब हम पढ़ने वाले हैं कि जो पारितंत्र है उसमें जो जातीय विविधता है उसका जो महत्व है उसको समझाने वाला एक परिकल्पना पढ़ेंगे जिसको हम रिवेट पोपर परिकल्पना कहेंगे। हालाँकि हम उन बिंदुओं से समझ चुके हैं कि पारितंत्र में जातीय विविधता बहुत महत्वपूर्ण भूमिका निभाती है और इस बात को और ज़्यादा समझने के लिए हम एक परिकल्पना की चर्चा करेंगे जिसको हम बोल रहे हैं रिवेट पोपर परिकल्पना। तो देखिए ये होती क्या है, तो अपन थोड़ा सा इसको समझने का प्रयास करेंगे कि मान लीजिए ये एक पारितंत्र है, ये एक वन है या जंगल है। तो इसमें हम देखते हैं कि बहुत छोटे छोटे कीट भी होते हैं और बड़े बड़े शाकाहारी प्राणी भी होते हैं और इसके इनको खाने वाले मांसाहारी प्राणी भी होते हैं। या अपन एक बात करें कि इसमें अगर कोई जलीय पारितंत्र है तो उसमें शैवाल भी होंगे, उसमें लाइक वहाँ पर लाइकेन भी होंगे, ब्रायोफाइटा भी होंगे, टेरिडोफाइटा भी होंगे, झाड़ियाँ भी होगी और बड़े बड़े वृक्ष भी होंगे। तो यहाँ पर देखिए इस एक वन है, ये पारितंत्र है, इसमें एक कीट मान लीजिए कोई भी एक छोटा सा कीट अगर विलुप्त हो रहा है, इस पारितंत्र से बाहर जा रहा है विलुप्त होकर, तो इस पारितंत्र पर जरूर असर होगा, प्रभाव पड़ेगा। लेकिन चूंकि ये बहुत छोटी एक प्रजाति है इसलिए कीट जब विलुप्त होता है तो हमें ये सीधे रूप से दिखाई नहीं देता है कि पारितंत्र पर क्या असर हुआ है। असर तो होगा, लेकिन ये चूंकि छोटी प्रजाति होने के कारण इसका असर इस पर कम होगा, स्टार्टिंग में अपन को दिखाई नहीं देगा। इसके बाद में जैसे मान लीजिए और ज़्यादा कीट विलुप्त हो रहे हैं तो हमें पारितंत्र पर और ज़्यादा असर होने वाला है। इसकी जगह मान लीजिए कोई बड़ा शाकाहारी प्राणी है, मान लीजिए कोई हिरण है और ये हिरण इस पारितंत्र से विलुप्त होते हैं तो इस पारितंत्र पर बहुत बड़ा असर होगा, बहुत बुरा प्रभाव पड़ेगा। तो यहाँ पर ये प्रदर्शन दिखता है हमें कि ये कीट एक छोटी प्रजाति है और एक हिरण है और शाकाहारी है, वो एक बड़ी या मुख्य प्रजाति है, या इनमें से कोई मांसाहारी प्राणी है वो विलुप्त होता है तो पारितंत्र पर इसका या जैसे मांसाहारी प्राणी अपने एक शेर मान लेते हैं, इस वन में शेर है और वो शेर विलुप्त हो जाते हैं तो इसका भी पारितंत्र पर बहुत बड़ा असर होगा। तो अब जाति विलुप्त हो रही है वो मुख्य प्रजाति है या कोई छोटी प्रजाति है, इसका भी थोड़ा आपको उनको देखना पड़ेगा कि अगर छोटी प्रजाति विलुप्त होती है तो उसका असर कम होता है और बड़ी प्रजाति विलुप्त होती है तो उसका असर ज़्यादा होता है।
अब जैसे एक कीट है, स्टार्टिंग में मान लीजिए अपन एक प्रजाति का कोई कीट विलुप्त हो रहा है तो उसका असर होगा लेकिन पारितंत्र पर कम देखने को मिलेगा। फिर धीरे धीरे दूसरा कीट विलुप्त हो गया, तीसरा कीट, इस तरह से कीट विलुप्त होते गए। फिर कीटों को खाने वाले जैसे एम्फीबियाज है वो विलुप्त होते गए, या उनकी जगह मान लीजिए कोई बड़ा प्राणी हिरण विलुप्त हो गया, तो धीरे धीरे पारितंत्र ऐसी खतरनाक स्थिति में पहुँच जाएगा कि ये अस्थिर हो जाएगा और नष्ट होने के कगार पर पहुँच जाएगा। तो यहाँ मतलब ये है कि अगर चाहे छोटी सी भी प्रजाति हो, अगर पारितंत्र से विलुप्त होती है तो उसका असर डेफिनेटली पारितंत्र पर, इकोसिस्टम पर पड़ेगा। यदि कोई बड़ी या मुख्य प्रजाति विलुप्त होती है तो उसका असर बहुत ही जल्दी और बड़े स्तर पर उसका असर या प्रभाव देखने को मिलता है। तो इसी बातों को अपन समझने का प्रयास करेंगे। तो रिवेट पोपर परिकल्पना में क्या है कि एक अमेरिका के साइंटिस्ट हुए हैं, उन्होंने एक वायुयान से एक वायुयान की तुलना, मतलब इस वायुयान को तो माना उन्होंने पारितंत्र, और इसके अंदर जो स्क्रू लगे होते हैं, पेच लगे होते हैं, इसके अंदर सीटें होती है, या इसका जो कंट्रोलिंग सिस्टम होता है, या इसके जो पंख होते हैं, इसका जो इंजन होता है, इन सब की तुलना हम कर रहे हैं विभिन्न प्रजातियों से या जो जातियाँ होती है, और इसको पूरे को अपन मान रहे हैं एक पारितंत्र। तो अब इस वायुयान से मान लीजिए हमने एक स्क्रू, कोई यात्री है वो इस, इसका इसके स्क्रू या एक पेच खोल कर ले गया, तो इस वायुयान पर स्टार्टिंग में ज़्यादा असर नहीं होता है क्योंकि एक स्क्रू है, एक छोटी प्रजाति है। लेकिन अगर मान लीजिए कोई दूसरा यात्री है, इसका एक सीट ले गया तो उसका असर थोड़ा ज़्यादा होगा। लेकिन एक यात्री है जो इसका पूरे का पूरा पंख ही है वो अगर खोल के ले गया मान लीजिए, या इसका पंख है वो अलग कर लिया, तब ये पारितंत्र बहुत बुरी स्थिति में पहुँच जाएगा, यानी ये वायुयान है वो खतरनाक स्थिति में पहुँच जाएगा और उड़ने के लायक नहीं रहेगा। मतलब ये पारितंत्र है वो चलने लायक नहीं रहेगा, ये धीरे धीरे नष्ट होने के कगार पर पहुँच जाएगा। तो यहाँ पर ये जो पंख ये बताता है कि ये पंख है वो बड़ी प्रजाति है, तो बड़ी प्रजाति का असर बहुत ही ज़्यादा और तेज़ी से देखने को मिलता है, जबकि कि स्क्रू एक छोटी प्रजाति का उदाहरण है, स्टार्टिंग में उसका असर हमें कम देखने को मिलता है। लेकिन धीरे धीरे अगर छोटी छोटी जातियाँ भी विलुप्त होती गई तो उसका असर भी फिर जुड़कर फिर एक बड़ा क्षेत्र में या बड़े रूप में उसका असर देखने को मिलता है। तो इस बात को हम समझने का प्रयास करेंगे। देखिए, पारितंत्र में जातीय विविधता को, महत्व को समझने के लिए रिवेट पेपर प्रयोग करना। तो ये जो रिवेट होते हैं, रिवेट का मतलब होता है जो स्क्रू होते हैं या जो पेच होते हैं या जो कीलें होती है, कील मान लो, चाहे इसका मतलब पेच मान लो या स्क्रू मान लो, या जितने भी उसके उपकरण है वो सारे वायुयान के उपकरण क्या कहलाते हैं, रिवेट कहलाते हैं।
और पोपर का मतलब हो गया एक जो वायुयान का जो ढांचा है वो हो गया उसका पोप, मतलब ढांचा जो उसका है वायुयान का वो पोपर। तो रिवेट पोपर परिकल्पना। देखिए स्टैनफोर्ड जो विश्वविद्यालय है, यूनिवर्सिटी है, ये अमेरिका के कैलिफोर्निया में एक बहुत बड़ा विश्वविद्यालय है, ये यूनिवर्सिटी है स्टैनफोर्ड विश्वविद्यालय। इसमें एक इकोलॉजिस्ट हुए हैं, पारिस्थितिकी विज्ञ यानी पारिस्थितिकी के वैज्ञानिक पॉल एहरलिक, जिसको अपन इंग्लिश में ऐसे लिखेंगे पॉल एहरलिक, ने जातीय विविधता के महत्व को और जातियों के विलुप्त विलुप्ति पर पारितंत्र पर पड़ने वाले प्रभाव को समझाने के लिए, यानी जातियों, जातीय विविधता का पारितंत्र में क्या महत्व है और अगर कोई जाति विलुप्त होती है तो पारितंत्र पर क्या प्रभाव पड़ता है, इसको समझाने के लिए उन्होंने एक परिकल्पना दी है जिसका नाम है रिवेट पोपर परिकल्पना। अब इसमें उन्होंने क्या समझाया है, इन्होंने पारितंत्र की तुलना देखी, ये महत्वपूर्ण बात है। पारितंत्र की जो तुलना है कि वायुयान से की है, एक एरोप्लेन से की है, और जो पारितंत्र में जातियां होती है उसकी तुलना वायुयान में विभिन्न भागों को जोड़ने वाले जो कील होते हैं या पेच होते हैं, जिनको अपन रिवेट बोल रहे हैं, उससे की है। तो कहने का मतलब है कि यहाँ पर पारितंत्र के रूप में किसको प्रदर्शित कर रहे हैं, वायुयान के रूप में, और जो जातियां पाई जाती है पारितंत्र में उसको यहाँ हम किससे प्रेजेंट करेंगे, वायुयान के विभिन्न भागों को जोड़ने वाले जो कील है या पेच है उनको, जिनको अपन रिवेट भी कहते हैं, उनको हम प्रदर्शित कर रहे हैं जातियों के रूप में। और पूरा जो वायुयान है उसको हम मान रहे हैं पारितंत्र। तो देखिए अब एक वायुयान है जिसको अपन पारितंत्र के रूप में प्रदर्शित कर रहे हैं, उसके सभी भागों को हजारों रिवेटों यानी जातियों द्वारा जोड़ा जाता है। हजारों रिवेट, हजारों कील, पेच, सीटें, पंख, कंट्रोलिंग सिस्टम उसका, तो ये सारे सिस्टम आपस में जुड़े रहते हैं तो एक पारितंत्र या एक वायुयान बनता है। अब यदि देखिए, अब यदि वायुयान का हर यात्री अपने साथ एक रिवेट यानी एक कील या स्क्रू या पेच को ले जाने लगे, इसका मतलब है ले जाने लगे, इसका मतलब क्या हो गया कि इस पारितंत्र से जाति विलुप्त होने लगी। तो जाति विलुप्त हो रही है, तब आरंभ में वायुयान की सुरक्षा प्रभावित नहीं होगी, क्योंकि अभी छोटी छोटी जातियां या जो जातियां वो विलुप्त हो रही है, तो इस शुरुआत में वायुयान की अगर कोई एक भी पेच खोल लेता है तो उसका असर ज़्यादा देखने को नहीं मिलेगा। लेकिन यदि और अधिक रिवेट या कील हटा लिए जाएं, और ज़्यादा अगर हमने वहाँ पर रिवेट हटा दिए, यानी ज़्यादा जातियों की विलुप्ति हो गई, और ज़्यादा जातियाँ विलुप्त हो रही है, तब उसका असर अपन को देखने को मिल जाएगा और तब कुछ समय बाद वायुयान एक खतरनाक रूप से कमज़ोर हो जाएगा। अगर हम उसके सभी के पैचेज या कील या स्क्रू खोलते जाएँ खोलते जाएँ तो एक एक स्थिति ऐसी आएगी कि वायुयान है वो एक खतरनाक स्थिति में पहुँच जाएगा, उड़ने लायक नहीं रहेगा। साथ ही ये भी महत्वपूर्ण है कि कौन सा रिवेट हटाया गया है। देखिए अब कौन सा रिवेट हटाया गया है मतलब कौन सी जाति विलुप्त हुई है, एक मुख्य प्रजाति विलुप्त हुई है या एक छोटी प्रजाति विलुप्त हुई है। तो वायुयान के जो पंख है उस पंख का रिवेट हटाना सुरक्षा की दृष्टि से वायुयान के अंदर कोई सीट है या खिड़कियाँ है, इसके रिवेट हटाने से अधिक महत्वपूर्ण है। इसका मतलब क्या है कि वायुयान का पंख एक मुख्य प्रजाति, एक बड़ी प्रजाति है और जो उसके अंदर सीट या खिड़कियाँ लगी हुई है उसके जो रिवेट है वो एक छोटी प्रजातियाँ हैं। तो अगर पंख हटा दिया तो वायुयान बिल्कुल नहीं उड़ेगा। लेकिन हम ये जानते हैं एक सीट हटा देंगे तो वायुयान उड़ेगा, लेकिन उस पर ज़्यादा असर नहीं होगा। लेकिन एक पंख यानी बड़ी जाति जब विलुप्त होती है तो वो उड़ नहीं पाएगा, यानी पारितंत्र क्रियाशील नहीं रह जाएगा। तो ये महत्वपूर्ण है कि जब कोई जातियाँ विलुप्त हो रही है तो जाति छोटी है या बड़ी है, तो यहाँ यहाँ पर ये भी महत्वपूर्ण बात होती है। यहाँ वायुयान के पंख के रिवेट को पारितंत्र की जो मुख्य जातियाँ होती है उससे इसकी तुलना की गई है, यानी बड़ी और जो मुख्य प्रजातियाँ होती है उसकी तुलना यहाँ पर जो वायुयान का पंख है उससे की गई है। तो रिवेट पोपर परिकल्पना यही बताती है, इसका निष्कर्ष ये निकलता है कि प्रत्येक जाति का पारितंत्र में अपना एक महत्व होता है और जब कोई जाति विलुप्त होती है पारितंत्र से तो पारितंत्र पर उसका जरूर असर होता है, चाहे वो छोटे स्तर पर हो लेकिन उसका असर जरूर होगा। लेकिन अगर कोई बड़ी या मुख्य प्रजाति विलुप्त होती है तो उसका पारितंत्र पर बहुत बड़े स्तर पर असर होगा और पारितंत्र है वो उसकी क्रियाशीलता पर बुरा असर पड़ेगा। पारितंत्र अस्थायी रूप से जाकर अक्रियाशील की स्थिति में पहुँच जाएगा। तो यहाँ पर पोर एर्लिक एक वायुयान का उदाहरण देकर हमें पारितंत्र में जातियों की महत्व को और उसकी विलुप्त होने पर पड़ने वाले असर को समझा रहे हैं। तो ये थी रिवेट पोपर परिकल्पना, जिसके द्वारा हमने जातियों के महत्व को और उनकी विलुप्ति पर होने वाले प्रभाव को समझा है। तो आप इसको लिख सकते हैं, इसके नोट को आप लिख लें और इसके बाद में हम नेक्स्ट जो टॉपिक है वो ले लेंगे इसका। अभी जो भी हमारे साथी इस चैनल को देख रहे हैं, यदि आपको वीडियो पसंद आ रहे हैं तो अपने चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और लाइक करें और अपने दूसरे साथियों के साथ भी इसको शेयर करें। थैंक यू, धन्यवाद।